जय हिंद साथियों, आज बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में आप लोगों को से स्नातक पार्ट वन में सीजन 2020 से 23 जिनका होगा एडमिशन शुरू है और कितने सारे यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी के जो है एडमिशन हो भी चुका है, लेकिन Lalit Narayan Mithila University में अभी एडमिशन हो रहा है और इसके अलावा बिहार यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन हो रहा है। तो इसी तरह से बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटी है जिसमें एडमिशन की प्रक्रिया अभी चल ही रही है और कितने सारे यूनिवर्सिटी में जो है एडमिशन ले लिया गया है। तो जिनका सीजन यानी कि बीस से तेईस ही होगा तो उसका जो है पार्ट वन के एग्ज़ाम की प्रक्रिया जो है कब से शुरू होगी, यानी कि एग्ज़ाम कब लिया जाएगा, registration form कब से भरा जाएगा और Admit card जो है इस सबका कब जारी किया जाएगा, कितना पैसा लगेगा, वो चाहे बीए कर रहे हो या बीएससी कर रहे हो या बीकॉम कर रहे हो, सभी कोर्स के यूनिवर्सिटी के और स्टूडेंटों के लिए, यानी कि किसी भी कोर्स के आप स्टूडेंट है, बीए बीएससी बीकॉम और जब आप कर रहे हैं किसी भी यूनिवर्सिटी से आप एडमिशन लिए हैं तो आप इस वीडियो को देखिए, क्योंकि हम सभी जानकारी इसमें देने वाले हैं। registration कब से होगा आप लोगों का, उसके बाद आपका एग्जामिनेशन फॉर्म कब भराएगा और Admit card कब जारी किया जाएगा, आपका परीक्षा कब लिया जाएगा और कितना पैसा खर्च होने वाला है, इस सभी बातों में, इस सभी कामों में वो भी हम बताएंगे। तो नमस्कार, मैं Dinesh Kartik सभी का स्वागत करता हूँ बहुत बहुत। और तो चलिए बात कर लेते हैं। देखिए, और जो कोविड नहीं आया रहता तो आप लोगों का एडमिशन जो है हो गया रहता, वो एडमिशन की प्रक्रिया जो है आप लोगों का समाप्त हो गया रहता अगस्त सितंबर के महीने में ही। तो अगस्त सितंबर के महीने में ही समाप्त हो गया रहता, जो यूनिवर्सिटी का सत्र चल रहा है उस हिसाब से। तो यूनिवर्सिटी का जो सत्र है वो चल रहा है, तो उस हिसाब से आपका एडमिशन हो जाता रहा, हो गया रहता, और जो कोविड नहीं आया रहता तो। लेकिन बीच में कोविड आ गया है और कोविड के कारण जो है लॉकडाउन हो गया है। तो लॉकडाउन के कारण जो है सभी लॉकडाउन लगातार बढ़ते ही रहा है, जिसकी प्रक्रिया, जिस कारण से जो है इन सभी यूनिवर्सिटी का सत्र जो है थोड़ा सा लेट हो गया है, यानी कि जिसका रेगुलर था, कोई लेट नहीं होता था सत्र, लेकिन वो भी इस कोविड के कारण जो है लेट हो गया है। तो अभी जो है आप लोगों का कितना यूनिवर्सिटी में कितने का एडमिशन हो चुका है, कितना का अभी होना बाकी है और कितना का हो रहा है, तो आप सभी को बता दें जिनका सीजन बीस से तेईस होगा उनका जो है लगभग एग्जाम कब होगा। तो अभी तो और जे आपका कोविड नहीं रहा था तो आपका एग्ज़ाम जो है जून जुलाई के महीने में, जून जुलाई अगस्त के महीने में हो जाता, लेकिन कोविड के कारण आपका नहीं हो रहा है। यानी कि और जून जुलाई के महीने में और जो कोविड नहीं रहता है तो जून जुलाई के महीने में आप लोगों का यानी कि 2020 में ही आप लोगों का एडमिशन हो गया रहता सत अगस्त से लेकर सितंबर के बीच में, और अभी जो है आप लोगों का एडमिशन चल रहा है तो अभी जो है जनवरी फरवरी के महीने आपका registration form भी फिलअप हो जाता। लेकिन कोविड है हो गया और आप लोगों का एडमिशन अभी चल रहा है, तो इस हिसाब से जो है यूनिवर्सिटी अभी परीक्षा लेने में कोई निर्णय तो ऐसे हम नहीं बता सकते, लेकिन अनुमानित से बता सकते हैं, क्योंकि कंफर्म डेट नहीं ये बताएंगे, क्योंकि कंफर्म है नहीं अभी। ये अपने अनुमानित हिसाब से, क्योंकि यूनिवर्सिटी का सत्र जो है लेट चल रहा है, इस कारण से जो है आप लोगों का एग्ज़ाम जो हो सकता है तो यूनिवर्सिटी और जब पहले ले लिए तो हम पहले आपको सूचित कर देंगे, लेकिन और जब बाद में लेगा तो जैसे लेगा जैसे डेट आएगा सभी इस चैनल पर जानकारी मिलेगा। वो आप किसी भी यूनिवर्सिटी के, बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी से है तो सभी यूनिवर्सिटी का जानकारी इस चैनल पर देगा दिया जाएगा। तो पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो सब्सक्राइब नहीं किए हुए है तो मेरा मानना ये है, और बाकी आपकी मर्जी है, कोई दबाव नहीं है। तो चलिए अब आगे बात करते हैं से अब आप लोगों का एग्ज़ाम होने की संभावना कब से है। तो और जब कोविड नहीं आया रहता, एडमिशन हो गया रहता, तो आप लोगों का जो है एग्ज़ाम भी हो हो जाता कब, तो वो जो है जुलाई से लेकर के आपको अगस्त के बीच में, सितंबर के बीच में एग्ज़ाम भी आपका हो जाता 2021 में। लेकिन अभी तो कोविड के कारण नहीं हो पाया है सब, तो उससे पहले और यूनिवर्सिटी कोई डेट निकालता है या कोई सूचना निकालता है तो हम आपको सूचित करेंगे, या उसके बाद की कोई डेट आएगी आप लोगों को पल पल की जानकारी मिलता रहेगा। और बताते से आपका जो है इसमें पैसा कितना खर्च होता है, तो इसमें लगभग जो है हज़ार बारह सौ के आसपास आपका पैसा खर्च होगा total exam form fill up करने में, registration form fill up करने में और Admit card तक के लगभग हज़ार बारह सौ से पंद्रह सौ, यानी कि पंद्रह सौ मिनिमम एक हज़ार और मैक्सिमम पंद्रह सौ रुपया के बीच में खर्च होगा टोटल एग्जामिनेशन फॉर्म और registration form भरने में। और इसके बाद जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो रजिस्ट्रेशन के कुछ दिनों बाद जो है एग्जामिनेशन फॉर्म दे दिया जाता है, नहीं तो दोनों registration form और एग्जामिनेशन फॉर्म दोनों एक साथ ही मिलता है। लेकिन अधिकतर होता है रजिस्ट्रेशन आप भरते हैं, उसके बाद एग्जामिनेशन फॉर्म आता है, तब एग्जामिनेशन फॉर्म आप भरते हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, और उसके बाद आपका जो है एग्जामिनेशन फॉर्म भरते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर से, तो उसके बाद आपका जो है Admit card पे आता है वो यूनिवर्सिटी का रोल नंबर जो होता है जिससे आप एग्ज़ाम देने जाएंगे। तो आशा करता हूँ इससे सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल गया होगा और आप अच्छी तरह से समझ पाए होंगे। तो जैसे ही आपका कोई डेट आता है, कोई सूचना आता है 20 से 23 वाले का, तो हम ज़रूर बताएंगे। अभी तो एडमिशन चल रही है बहुत सारे कॉलेज यूनिवर्सिटी में, तो तो आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर ले इस चैनल को और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो। आप अपने सुझाव हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, कैसा लगा है जानकारी या कुछ जो भी आपको कमेंट में लिखना है ज़रूर लिखें। अच्छी बात या ख़राब बात, आपको जो बुझाता है हमारे द्वारा दिए गए जानकारी से आपको जो लगता है उसका बात कमेंट ज़रूर करें। तभी तक नहीं, जय हिंद, जय भारत।